Hello and welcome to pathfinder. तो जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है, ये मेरी Unacademy की प्रोफाइल है एंड साथ साथ ये मेरा Telegram Channel है जहां पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप देखें तो भारत के उत्तर पूर्व में स्थित है एक बहुत ही खूबसूरत राज्य जिसका नाम है मिजोरम। तो ये मिजोरम में ही अगर आप देखें तो इसकी खूबसूरती को चार चांद लगाती है यहाँ पर स्थित dampa tiger reserve. तो ये dampa tiger reserve अगर आप देखें तो वेस्टर्न पार्ट ऑफ मिजोरम यानी बांग्लादेश बॉर्डर से लगी हुई इलाके में पड़ती है। तो दोस्तों दिक्कत की बात क्या है कि इसकी खूबसूरती पे जो चार चांद लगाने वाली dampa tiger reserve है वहां पर अब सिर्फ जीरो टाइगर बचे हैं, यानी एक भी टाइगर नहीं है। तो दोस्तों सवाल उठता है, ये कोई नई न्यूज़ नहीं है तो आपको मालूम ही होगा, डंपा, बक्सा ये सब कुछ टाइगर रिजर्व्स हैं जहाँ पे जीरो टाइगर बचे हैं। पर dampa tiger reserve अभी भी न्यूज़ में चल रही है क्योंकि वहाँ पे जो वर्कर्स हैं उनको सैलरी नहीं मिली है काफ़ी टाइम से, वो प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। और साथ साथ आप अगर देखें तो डंपा में ये जो टाइगर का ना होना ये एक सिस्टमिक कमी की ओर पॉइंट करता है। As a Dampa tiger reserve as a whole में कहीं ना कहीं कुछ कमी है, उसके तरफ ये जीरो टाइगर, ये जीरो टाइगर का होना उस तरफ इशारा है। तो आइए dampa tiger reserve में क्या-क्या गड़बड़ियां हो रही हैं इनको आज के इस क्लास में हम समझेंगे। तो आज का विश्लेषण इसी पर होने वाला है। तो दोस्तों ये देखिए नंबर ऑफ टाइगर अगर आप देखें तो 2006 में करीबन 6 टाइगर थे, करीबन क्या 6 ही टाइगर थे। 2010 में 5 टाइगर थे, 14 में आप देखें तो 3 थे और 18 में 0 हो गए। तो wild life institute of India से पूछा गया ये क्या हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो उन्होंने साफ-साफ कहा कि भाई जो मेन थ्रेट है डंपा जो फेस कर रही है वो है हंटिंग एंड पोचिंग, यानी अवैध शिकार। तो यहाँ पे जानवरों का अवैध शिकार किया जा रहा है। तो ये टाइगर गए कहाँ? तो लगता है शायद शिकारियों के हाथ चढ़ गए। अगेन याद कीजिए कैसा इलाका है, बॉर्डरिंग इलाका है। तो अगेन बॉर्डरिंग इलाकों में उतना आसान नहीं है रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करना। तो wild life institute of India का कहना है इनका शिकार हो गया है, शिकार हो गए हैं एंड या तो टाइगर शिकार हो गए हैं या फिर और साथ साथ टाइगर के जो प्रे बेस हैं, टाइगर जिसे खाती है, जिन जानवरों को खाता है टाइगर, वो भी शिकार के भेंट चढ़ चुके हैं। तो जाहिर सी बात है यदि जानवरों का शिकार हो रहा है तो आपको क्या करना होगा, अपने फॉरेस्ट स्टाफ को मजबूत करना होगा, है ना। आपको जो नंबर्स हैं फॉरेस्ट स्टाफ के वो ज्यादा से ज्यादा आप फॉरेस्ट स्टाफ को तैनात करोगे। पर दिक्कत क्या है, फॉरेस्ट स्टाफ खुद बहुत ज्यादा दिक्कतें स्वयं फेस कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप देखें तो कुछ चीजें ऐसी हुई हैं इस इलाके में जो कि काफी चौंका देने वाली है। फॉरेस्ट ऑफिशियल्स अगर देखें तो वो चीखा एंटी पोचिंग कैंप में लगे हुए थे और उसी वक्त कुछ लोगों ने इनको एबडक्ट कर लिया, इनको किडनैप कर लिया, किडनैप करके ले गए और 45 दिन बाद वापस इनको छोड़ा गया। तो 45 दिन तक, 45 दिन तक ये किडनैप्ड रहे। तो फॉरेस्ट ऑफिशियल की ये व्यथा है, बाकी आम आदमी का आप सोच सकते हैं। वैसे ही dampa tiger reserve जैसा मैंने कहा कहां पर है, तो बॉर्डरिंग इलाके में, बांग्लादेश के साथ बॉर्डरिंग वाला इलाका है। तो ये वाले इलाके में जहां पे वो बॉर्डर है, ठीक इस जगह पे क्या किया गया, तो dampa tiger reserve में फेंसिंग करवाई जा रही है बांग्लादेश के साथ। तो जब 2012 की कहानी है ये, उस वक्त जब फेंसिंग चल रही थी तो फेंसिंग के दौर उस वक्त पे जो लेबर फेंसिंग कर रहे थे उनको भी सेम एबडक्ट कर लिया जाता है, किडनैप कर लिया जाता है, तो वो लेबरर्स भी एबडक्ट हो जाते हैं। ये सब तो फिर भी थोड़ी पुरानी बातें हो गई। आइए आपको आज की बिल्कुल दो दिन पुरानी बात सुनाता हूं। तो यहां पे जो वाइल्ड लाइफ गार्ड्स हैं, अब डंपा क्या है, tiger reserve है। Tiger reserve होने के नाते डंपा किसके अंदर आएगी, प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर आएगी। प्रोजेक्ट टाइगर है तो इसको ओवरसी कौन करेगा, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। तो एनटीसीए क्या करती है, फंड देती है। किस लिए, टाइगर को बचाने के लिए, फॉरेस्ट ऑफिशियल्स को, वहां पे फॉरेस्ट गार्ड्स को रखने के लिए। तो यहां पे करीबन 145 140 वाइल्ड लाइफ गार्ड्स हैं जो कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जिनको फंड करती है। तो dampa tiger reserve में ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर काम कर रहे हैं। एंड जब से कोविड चला है तब से एनटीसीए कह रही कि हमारे पास पैसे नहीं है, पैसे नहीं है तो इनकी छह महीने की सैलरी नहीं आई। फिर क्या किए ये लोग, प्रोटेस्ट किए, प्रोटेस्ट किए तो चार महीने की सैलरी आई है, दो महीने की सैलरी अभी भी नहीं आई है। तो अगर फॉरेस्ट गार्ड्स यहाँ पे उस इलाके में जहाँ पे पोचिंग इतनी ज्यादा है, मेन समस्या ही पोचिंग है, तो वहां पे आपको किसको प्रमोट करना है, किसको मजबूत करना है, फॉरेस्ट गार्ड्स को। पर अगर आप उन्हें सैलरी नहीं दोगे तो ऐसा कैसे आप एक्सपेक्ट करोगे कि वहां पे पोचिंग की समस्या का निदान हो जाएगा। यही तो है जो पोचिंग की समस्या से निदान दिलवा सकते हैं। तो इनको सैलरी नहीं मिली है, प्रोटेस्ट किया, चार महीने की सैलरी मिली, दो महीने की अभी भी बाकी है। इसके सिवा ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर काम करते हैं और इनके साथ हायर एंड फायर पॉलिसी होती है, यानी कभी भी हायर कर लिया जाता है और तुरंत कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयमेंट इनकी टर्मिनेट भी कर दी जाती है। तो वो सारी समस्याएं हैं जो कि फॉरेस्ट स्टाफ खुद फेस कर रही है इन इलाकों में। नेक्स्ट अगर आप देखें दोस्तों, तो कोई भी सरकार कितनी भी मजबूत क्यों ना हो, कोई भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितना ही मजबूत, कितना ही दल बल के साथ क्यों ना लग जाए, वो तब तक सक्सेसफुल नहीं होगा जब तक उनको लोकल कम्युनिटी की पार्टिसिपेशन वो इंश्योर ना कराएं। कम्युनिटी कोऑपरेशन मस्ट है। पर डंपा में दोस्तों यदि आप देखें तो कम्युनिटी कोऑपरेशन भी कहीं ना कहीं बहुत कमजोर है। कारण आप अगर देखें तो dampa tiger reserve के इर्द गिर्द पंद्रह गांव हैं और वो गांव झूम कल्टीवेशन यानी शिफ्टिंग कल्टीवेशन प्रैक्टिस करते हैं, जिसमें वो देखें तो जंगल में कुछ इस तरीके से आग लगा देते हैं और आग लगा के फिर जंगल में खेती वगैरह, जंगल साफ हो जाती है और उस जमीन पर खेती हो जाती है।
अब दिक्कत क्या है, इतने सालों में dampa tiger reserve के आसपास हर tiger reserve का एक कोर एरिया होता है और उसके इर्द गिर्द एक बफर होता है, एक बीच में कोर होता है और उसके इर्द गिर्द एक बफर होती है। तो अब हुआ यूं है दोस्तों कि dampa tiger reserve की जो बफर एरिया है वो हो चुकी है खत्म, खत्म होने के कगार पर है। और अब ये गांव जो है, यहाँ के जो लोग हैं, ये अब dampa tiger reserve के कोर पर निशाना लगाए बैठे हैं कि जल्दी आने वाले दिनों में कोर एरिया का जंगल भी जलाया जाएगा और वहां पे खेती की जाएगी। तो अगेन इस प्रकार की यदि चीजें होंगी तो क्या होगी, एक दुर्भावना होगी, लोगों को क्या लगेगा, कम्युनिटी को लगेगा कि ये हमारे हक का जंगल है, कहां से तुम, हमारे बाप दादा पर दादा ने आज तक इस जंगल को बचाया है और तुम कौन होते हो अचानक से आके हमें इस जंगल से बेदखल करने वाले। तो ये वाली कुछ फीलिंग है, तो एपैथी होती है, एक जो कोऑपरेशन होना चाहिए वो कोऑपरेशन नहीं होता है। इसके सिवा जब dampa tiger reserve बनाया गया था तो उस वक्त भी यहाँ पे जो कम्युनिटीज बसे थे इनको उठा के हटाया गया था। जाहिर सी बात है tiger reserve बने थे तो इनकी, इनको निकाला गया था इनके जमीन से। तो अब करना क्या चाहिए था, रिहेबिलिटेट करना चाहिए था, इनको वापस पुनर्वसन कहीं पर करवाना चाहिए था, वापस कहीं बसाना चाहिए था और वहां पर इनको एक नई जिंदगी इनकी शुरू करवानी चाहिए थी। पर क्या किया गया, इनमें से काफी कम्युनिटी को, काफी लोगों को, काफी फैमिलीज को पैसे भी वापस नहीं मिले, वापस रिहेबिलिटेट नहीं किया गया। तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से एक सेंस ऑफ एपैथी हो गई गवर्नमेंट के अगेंस्ट, फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के अगेंस्ट। तो वहां पर dampa tiger reserve के ही पास में मामित डिस्ट्रिक्ट है, करीबन 80 किलोमीटर दूर है, तो इसी इलाके की बात हो रही है। तो ये बस आपको एपैथी बताने के लिए है। तो मामित डिस्ट्रिक्ट में एक लक्ष्मी नाम की डोमेस्टिक एलिफेंट थी जो असम से लीज की जाती है एक व्यापारी से। ये लक्ष्मी नाम की जो हाथी थी ये नेचुरल डेथ हो जाती है इसकी, 45-50 साल की उम्र में इसकी मृत्यु हो जाती है। मृत्यु के बाद वहां पे जो हाथी को मारा जाता है, मर तो चुकी थी, उसका सर काटा जाता है और उसका जो मीट निकलता है वो मीट पूरे के पूरे गांव में बांटा जाता है और सब खाते हैं। वो फोटो मैंने नहीं लगाया यहाँ पे, वो फोटो भी था, अवेलेबल है इंटरनेट पे, आप चाहे तो देख सकते हैं, पर मुझे लगा वो विचलित कर सकता है इसलिए मैंने वो फोटो आपके साथ शेयर नहीं किया है। तो उसके बाद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को हवा भी नहीं लगी, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक्शन भी नहीं लिया लोगों पे, या फिर जिसने, जिसने ये हाथी भी आप देखें तो असम से लाया गया था एंड असम फॉरेस्ट ऑफिशियल्स को भी नहीं मालूम कि उनका हाथी, उनके स्टेट का हाथी किसी और स्टेट में भेज दिया गया है। तो उसके बाद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कोई एक्शन नहीं लेती है। फिर जब तक फॉर, जब तक वाइल्ड लाइफ संरक्षण करने वाले जो कम्युनिटी होती है, लोग होते हैं, जब तक एनिमल क्रुएल्टी वाले जो एजेंसीज हैं, एनजीओज हैं, उन लोगों ने आवाज़ उठाई, तब जाके फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के कान में जू भी रेंगी। तो ये फॉरेस्ट ऑफिशियल को, मिजोरम के फॉरेस्ट ऑफिशियल्स को बहुत ही बैड लाइट में प्रस्तुत करती है। और एक तरीके से देखें तो कहीं ना कहीं आ, एक बहुत ही well abled and efficient forest department जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं दिख रही। तो ये भी वहीं पर हुआ है। इसके सिवा इर्द गिर्द में dampa tiger reserve के जो गांव बसे हैं, उसी के आसपास में जो नदियां चल रही हैं, धाराएं चल रही हैं, कुछ गांव वहां पे नॉर्मल सेटल्ड लोगों के हैं, कुछ शिफ्टिंग कल्टीवेशन प्रैक्टिस करते हैं और कुछ नॉर्मल सेटल्ड एग्रीकल्चर भी करते हैं। तो उन गांव के सेटल्ड एग्रीकल्चर करने वाले गांव के लोग उन धाराओं में पॉइजन छोड़ दे रहे हैं। एक बहुत ही स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है फिशिंग की, जिसमें क्या किया जाता है कि नदियों में जहर छोड़ दिया जाता है। कारण क्या होता है, ये जहर मछलियों को कुछ देर के लिए स्टेट ऑफ शॉक में छोड़ दे, शॉक में डाल देता है। ये वेस्टर्न घाट्स में भी प्रैक्टिस किया जाता है। तो जब ये मछलियां शॉक में चली जाती हैं तो इनको पकड़ना बहुत आसान हो जाता है। अदरवाइज पहाड़ी मछलियां नदी छिछली होती है, पानी ज़्यादा गहरा नहीं होता है, तो मछली पकड़ना भी उतना आसान नहीं होता है। तो इसलिए पॉइजन फिशिंग का प्रैक्टिस किया जा रहा है। तो ये पॉइजन अगर आप देखें तो इस पूरे के पूरे वाटर सिस्टम्स को पॉल्यूट करते जा रही है। और ये bio magnification and bio accumulation, ये क्या है, मैंने कोर इकोलॉजी जब कराई है, कवर कराया है, वहां पे आप देख सकते हैं। तो बायो मैग्निफिकेशन, बायो एक्यूमुलेशन भी हो रही है यहाँ के जीवों में, एंड ये बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन के पीछे भी ये पॉइजन फिशिंग जिम्मेदार है। नेक्स्ट दोस्तों देखें तो कुछ इकोलॉजिकल चैलेंजेस भी हैं। यहाँ पे कुछ इन्वेजिव स्पीशीज आ गए हैं, लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पे यूपेटोरियम, मिकीनिया, एगेरेटम, ये सब कुछ अलग अलग प्लांट्स हैं, आपको याद रखने हैं, नहीं याद रहेंगे तो भी चलेंगे, बट कोशिश कीजिए एक दो नाम याद रहे, इसलिए मैंने फोटो भी लगा दिया है कि आपको फोटो देख के याद रहे, तो एक दो नाम याद करने की कोशिश कीजिए। तो ये काफी तेजी से इन जंगलों में फैल रहे हैं और ट्रॉपिकल वेजिटेशन को विस्तार, ट्रॉपिकल वेजिटेशन को कम करते जा रहे हैं। वैसे ही आप देखें तो इन जंगलों में जो एवरग्रीन, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट है उसकी संख्या, उसकी मात्रा कम होती जा रही है। वो क्षेत्र जो कि एवरग्रीन, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर हैं वो पहले की तरह अब नहीं है, रादर उन इलाकों में बैम्बू फॉरेस्ट बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तो ये भी एक समस्या है। एवरग्रीन, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट के लिए डंपा फेमस है अपने एवरग्रीन वेजिटेशन के लिए, तो वो कम होती जा रही है। वहीं तीसरा आप देखें तो डंपा के आसपास oil palm and teak plantations लगाए जा रहे हैं। तो ये प्लांटेशंस अगेन, अब जानवर को तो नहीं मालूम है खास जंगल कहाँ खत्म हो रही है, कहाँ प्लांटेशन स्टार्ट हो रहा है, तो इस तरीके से जानवर अक्सर इन प्लांटेशंस में घुस जा रहे हैं। तो मैन एनिमल कंफ्लिक्ट काफी तेजी से इन इलाकों में बढ़ रही है, तो वो भी कारण है। इसके सिवा दोस्तों फाइनली इतनी नेगेटिविटी के बाद, ये सारी कहानी के बाद आपको कुछ अच्छी खबर भी सुना देता हूं। सिल्वर लाइनिंग क्या है? तो दोस्तों dampa tiger reserve अगर देखिए तो tiger reserve होने के नाते इसको काफी प्रोटेक्शन मिलती है, और यही कारण है कि यहाँ पे इंडिया में हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है इस क्लाउडेड लेपर्ड की। क्लाउडेड लेपर्ड एक बहुत ही दुर्लभ जानवर है जो कि डंपा में काफी ज्यादा पाया जाता है। तो एक क्लाउडेड लेपर्ड इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके शरीर में जो प्रिंट है ये बादल के जैसा बड़ा बड़ा प्रिंट आपको देखने मिलेगा। तो क्लाउडेड लेपर्ड है बहुत ज्यादा। इसके सिवा नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी कह रही है कि आने वाले दिनों में हम काजीरंगा से टाइगर्स को वापस यहां पर रीइंट्रोड्यूस करने वाले हैं।
तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों में टाइगर्स रीइंट्रोड्यूस हो जाएंगे, लेकिन टाइगर रीइंट्रोड्यूस करने के पहले इंश्योर करें, wild life institute of India ने जो रिपोर्ट में कहा है कि पोचिंग सबसे बड़ी समस्या है, तो देखिए इसकी ज्योग्राफी तो आप नहीं बदल सकते, ये बॉर्डरिंग स्टेट तो रहेगी, बांग्लादेश से इसका बॉर्डर लगता है तो लगेगा, एक साइड म्यांमार है तो रहेगा, लेकिन क्या करना चाहिए, हमारे जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं उनको उनका पहरेदारी, उनकी पहरेदारी 24 घंटे एंड रहनी चाहिए और साथ ही वो चाक चौबंद रहें। इसके सिवा कोशिश रहनी चाहिए कि फॉरेस्ट ऑफिशियल्स की जो सैलरी बंद हो जा रही है वो ना हो, तो वो वेल फंडेड हो, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कम्युनिटी की जो एपैथी है वैसा ना रहे, कम्युनिटी भी साथ साथ dampa tiger reserve में फॉरेस्ट ऑफिशियल्स को अपने साथ लेकर चलना चाहिए, तो ही लॉन्ग टर्म में हम टाइगर की पॉपुलेशन को मेंटेन कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको आज की लेक्चर बहुत पसंद आई हो, पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। साथ साथ दोस्तों जब भी Unacademy आए तो यूज द कोड KC10, इससे आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे। एंड Unacademy pathfinder test series चल रही, तो आप देख सकते हैं मंडे टू सैटरडे है, KC10 कोड से इसमें एनरोल करना ना भूलें। एंड Unacademy आप देख सकते हैं इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं, 20 बुक्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं Unacademy में। अल्टीमेट सरप्राइज है, दस हज़ार रुपये वर्थ की बुक्स हैं अगर आप 28 अप्रैल तक एक साल या उससे अधिक की Subscription लें। एंड मेगा Subscription ऑफर भी है, तो ये Subscription भी आपकी प्रीलिम्स 2022 तक लास्ट करेगी और 2 साल की Subscription प्रीलिम्स 2023 तक लास्ट करेगी। इसके सिवा दोस्तों प्लस एंड आइकनिक दो प्रकार के Subscription अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर KC10 कोड का इस्तेमाल करेंगे 10% ऑफ मिलेगा। Plus iconic GS optional, GS optional combo, कैसा भी पैकेज आप लें। साथ साथ दोस्तों UPSC ड्रीम में लोन भी प्रोवाइड की जा रही है, आप एसएससी UPSC कोई भी स्टूडेंट हो आप KC10 कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्री Test Series भी है, KC10 से एनरोल करें, नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं एंड Unacademy Combat भी हर संडे हो रहा है, तो KC10 कोड का इस्तेमाल करें और इसका हिस्सा बने। Thank you so much for joining, have a great day.